छत्तीसगढ़ की महिलाओं बहनों के लिए खुशखबरी है। सीएम विष्णुदेव साय आज जारी करेंगे महतारी वंदन की राशि। महतारी वंदन योजना की पांचवी किश्त जारी होनी है। पांच सौ तिरपन करोड़ चौरासी लाख रुपए ट्रांसफर किए जाएंगे महिलाओं के खातों में। 70 लाख महिलाओं के खातों में राशि ट्रांसफर की जाएगी। एक एक हजार रुपए राशि ट्रांसफर की जाएगी।
आज mahtari vandana yojana की पांचवी किस्त 70 लाख से अधिक माताओं बहनों को आज जारी हो रही है। सभी माताओं बहनों को मैं बहुत बधाई और शुभकामनाएं देता हूं। मैं धन्यवाद देता हूं विष्णुदेव साय जी के नेतृत्व वाली सरकार को, जिन्होंने माताओं बहनों के सशक्तिकरण के लिए ये अभियान प्रारंभ किया है।
तो सीएम विष्णुदेव साय आज महतारी वंदन की राशि जारी करने वाले हैं, ट्रांसफर करने वाले हैं। पांचवी किश्त होगी ये महतारी वंदन योजना की पांचवी किश्त होगी। अधिक जानकारी के लिए सीधे रायपुर का रुख कर देते हैं। खोमन साहू हमारे सहयोगी जुड़ गए हमारे साथ लाइव रायपुर से। खोमन, छत्तीसगढ़ की महिलाओं बहनों के लिए खुशी का दिन आज।
देखिए, निश्चित तौर पर सरकार ने आज सरकार आज पांचवा किस्त जारी करेगी। आ, सुमित, जिस तरीके से सरकार ने वादा किया था विधानसभा के पहले कि सभी महतारियों के खातों में हर महीने एक एक हजार दिया जाएगा, उसी वादे को सरकार अब पूरा कर रही है। पांचवा किस्त आज जारी होगा, इसकी तैयारी भी पूरी कर ली गई है। दोपहर 12 बजे के बाद मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय छत्तीसगढ़ के 70 लाख से ज्यादा महिलाओं के खातों में एक एक हजार ट्रांसफर करेंगे। महिलाओं को खाते में ट्रांसफर करने के पीछे कहानी ये है सुमित, क्योंकि छत्तीसगढ़ में जिस तरीके से विधानसभा चुनाव के दौरान छत्तीसगढ़ के महतारियों ने भारतीय जनता पार्टी को भर भर के वोट दिया, इसके अलावा लोकसभा चुनाव में भी भर भर के वोट दिया, और यही कारण है कि बीजेपी की सरकार छत्तीसगढ़ में बनी। लोकसभा चुनाव में 10 सीटों से जीतकर भारतीय जनता पार्टी आई। तो कुल मिलाकर समझा जा सकता है कि जिस तरीके से वादा सरकार ने किया है, सरकार एक तरफ से वादा पूरा कर रही है, दूसरी तरफ से महिलाओं ने जो जिस तरीके से विधानसभा में साथ दिया था, लोकसभा में साथ दिया था, अब भाजपा को उम्मीद है कि नगरीय निकाय चुनाव में भी महिलाओं का रुझान बीजेपी की तरफ होगा।
हम्म,
जी।
बहुत शुक्रिया खोमन जुड़ने के लिए, तमाम जानकारी बातचीत के लिए आपका बहुत धन्यवाद।